नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel chiniya classes पर। तो आज अपने बात करने वाले हैं कक्षा आठ के परीक्षा पैटर्न पर आधारित। बहुत से विद्यार्थी कमेंट करके पूछ रहे थे कि कक्षा आठ का जो पेपर है वो किस प्रकार का आएगा, इसके अलावा कितने प्रश्न उसमें पूछे जाएंगे, प्रश्न किस प्रकार के पूछे जाएंगे और पेपर को हल करने के लिए कितना समय दिया जाएगा और स्कूल से किस प्रकार से नंबर भेजे जाएंगे और कितने भेजे जाएंगे। तो सब बिंदुओं पे अपने डिटेल रूप से चर्चा करने वाले हैं। बस आपको वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहना है ताकि संपूर्ण जानकारी आपको अच्छे से क्लियर हो सके। तो वीडियो को लाइक कर दें, अधिक से अधिक शेयर कर दें, आपके जितने भी सहपाठी हैं उन सबसे शेयर कर दें ताकि सभी को इसका फ़ायदा अधिक से अधिक हो सके। चैनल को सब्सक्राइब कर दें और हमसे जुड़े रहें। घंटी अवश्य रूप से दबा दें ताकि आपको इसी प्रकार की जब भी नई वीडियो आए उसकी जानकारी चैनल के माध्यम से आपको प्राप्त हो सके। तो शुरू करते हैं आज की अपनी वीडियो। सबसे पहले अपनी बात करें तो आपका प्रति विषय के कुल सौ अंक, यानी कि पूरा जो पेपर है वो सौ नंबर का रहेगा, जिसमें आपको जो प्रश्न पत्र एग्जाम में मिलेगा वो रहेगा आपका अस्सी नंबर का, और जो बीस नंबर है वो स्कूल स्तर से आपके निर्धारित किए जाएंगे या भेजे जाएंगे। अब बीस नंबर का निर्धारण है वो किस प्रकार से किया जाएगा, तो उसमें प्रथम प्रपत्र के बीस अंक, द्वितीय प्रपत्र के बीस अंक और अर्धवार्षिक परीक्षा के साठ अंक, यानी कि कुल मिला के ये जो जितने नंबर बन रहे हैं सौ, सौ का जो बीस प्रतिशत अंक बार है वो यहाँ से भेजा जाएगा। प्रकार से ये बीस अंकों का निर्धारण स्कूल स्तर से किया जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ ये आपका जो पहला प्रश्न था वो अच्छे से क्लियर हुआ होगा। अब अपनी बात करें आगे, तो एग्जाम के अंतर्गत आपके जितने भी पेपर होंगे, कक्षा आठ में आपके जितने भी पेपर हैं, चाहे हिंदी है, चाहे अंग्रेजी है, चाहे गणित है, चाहे सामाजिक विज्ञान है, चाहे विज्ञान है, चाहे आपके पास तृतीय भाषा के रूप में संस्कृत है, चाहे उर्दू है, चाहे पंजाबी है, चाहे गुजराती है, चाहे हिंदी है, चाहे संस्कृत विशेष है, यानी कि तृतीय भाषा के रूप में इनमें से कोई भी आपका एक सब्जेक्ट है, यानी कि कुल मिला के कितने पेपर हो गए, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। छः के छः पेपर आपके रहेंगे। सब में आपके जो कुल प्रश्न है वो पूछे जाएंगे बावन। प्रत्येक पेपर में आपके बावन प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे, बावन प्रश्न होंगे। और कुल जो आपका नंबर होगा बावन प्रश्नों का जो कुल नंबर ऐड अभी आपको आगे बताएंगे, उनको ऐड करके आप देख लेना। कुल जो नंबर बढ़ेंगे अस्सी, यानी कि अस्सी नंबर का पेपर और उस पेपर में आपसे बावन प्रश्न पूछे जाएंगे। अब बावन प्रश्न किस प्रकार से पूछे जाएंगे उस पर भी आगे अपने चर्चा करेंगे। और पेपर को हल करने के लिए आपको पूरा ढाई घंटा का समय, ढाई घंटे बोले तो डेढ़ सौ मिनट आपको पेपर को हल करने के लिए, यानी कि जैसे कि आपने शुरू में थंबनेल पेज पे देखा होगा, बावन प्रश्न को हल करने के लिए आपको ढाई घंटे यानी कि डेढ़ सौ मिनट समय दिया जाएगा। तो ये आपका पहला पहले और दूसरे प्रश्न क्लियर हुए होंगे, जिसमें आपने पूछा था कि आपको कितने प्रश्न पेपर में मिलेंगे, तो बावन प्रश्न, पेपर अस्सी नंबर का। समय की बात करें तो आपको डेढ़ सौ मिनट यानी कि ढाई घंटे समय मिलेगा। फिर अपने बात करें तो इसमें देखिए क्या कुछ इसका पैटर्न दे रखा है। इसमें दे रखा है जैसे आपका पहला प्रश्न है, पहले प्रश्न में आपको पहले प्रश्न के अंतर्गत जैसे अपने आ, सब टाइटल दे देते हैं point A B C D इस प्रकार से आपको, तो जो पहले प्रश्न के अंतर्गत पंद्रह प्रश्न आपको मिलेंगे। प्रत्येक प्रश्न एक नंबर का होगा और कुल प्रश्न है वो पंद्रह नंबर के। ये किस प्रकार के होंगे? ये होंगे बहुविकल्पी प्रश्न, एमसीक्यू, यानी कि आपको एक प्रश्न दे दिया जाएगा, नीचे चार option A B C D, उनमें से कोई एक आपको सही टिक करना होगा। तो इस प्रकार के जो प्रश्न है वो आपको मिलेंगे पंद्रह। फिर अपने बात करें अगला जो प्रश्न रहेगा सेकंड, सेकंड जो प्रश्न है उसके अंतर्गत आठ प्रश्न, यानी कि पहले के अंदर पंद्रह और दूसरे के अंदर आठ प्रश्न आपको मिलेंगे। और जो आठ प्रश्न है वो किस प्रकार से मिलेंगे, वो आपको मिलेंगे रिक्त स्थान वाले। वहाँ पे आपको दिया जाएगा रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। तो ये होंगे आठ प्रश्न और प्रत्येक प्रश्न एक नंबर का, यानी कि कुल मिला के आठ नंबर इसके हो गए। फिर अपने बात करें ये सब जो प्रश्न है जितने भी है, ये खंड ए की बात कर रहे हैं। आपके पेपर तीन खंडों में बटा होगा, खंड ए, ब और स, यानी कि ए, बी और सी। फिर आपका जो तीसरा जो प्रश्न होगा उसके अंतर्गत आपसे पूछा जाएगा सही या गलत, यानी कि वो पूछेगा आपसे सत्य है या असत्य या ट्रू या फॉल्स। हिंदी में लिखा होगा सही या गलत, तो आपको सही लग रहा है तो सही पे टिक, गलत है तो गलत। तो इस प्रकार से आपके जो थर्ड प्रश्न है उसके अंतर्गत टोटल जो प्रश्न पूछे जाएंगे सात। जैसे पहले में पाँच पंद्रह थे, दूसरे में आठ थे, तीसरे में सात प्रश्न। तो कुल मिला के इनके कितने नंबर हो गए, प्रत्येक प्रश्न एक नंबर का, तो सात प्रश्न सात नंबर के हो गए। अब इसी के अंतर्गत चौथा जो प्रश्न है वो उसमें आपको मिलान वाले प्रश्न मिलेंगे। एक तरफ कुछ अलग डाटा दिया जाएगा, दूसरी तरफ कुछ अलग डाटा, उनको पूछेगा कौन सा किससे सही मिलान कर रहा है तो उसको आप मिलाएं। तो ये आगे हम आपको लास्ट में वीडियो के लास्ट में मॉडल पेपर दिखाएंगे किस प्रकार के प्रश्न आते हैं, तो आपको अच्छे से सब क्लियर हो जाएगा, एक बार आप समझते चले। तो चार प्रश्न इस प्रकार के, और ये जो जो चौथा प्रश्न है इसमें आपको पांच प्रश्न मिलेंगे, यानी कि ए बी सी डी और ई इस प्रकार से बंटे होंगे। तो ये पांचों प्रश्न एक एक नंबर के, तो कुल मिला के पांच नंबर। फिर अगले प्रश्न की बात करें, इसी के अंतर्गत पांच से लेकर नौ नंबर नौ नौ नंबर क्वेश्चन तक आपके होंगे अति लघुत्तरात्मक, यानी कि एक एक जो लाइन वाले मैथ की बात करें तो मतलब छोटे छोटे प्रश्न, और हिंदी या बाकी लिखने वाले जो सब्जेक्ट है वहाँ पे एक एक लाइन वाले प्रश्न है वो मिलेंगे। तो ये भी आपके इसके अंतर्गत पाँच प्रश्न हो जाएंगे और पाँच नंबर के लिए। तो ये आपका खंड ए जो रहेगा उसमें सभी आपके जितने भी प्रश्न हैं, यहाँ देखिए कितने नंबर प्रश्न हो गए आपके यहाँ पे। वैसे अपने बात करें तो पंद्रह और आठ ये हो गए आपके तेईस, तीस, पैंतीस और चालीस प्रश्न। ये आपके चालीस प्रश्न खंड ए के अंदर होंगे और चालीस प्रश्न कितने नंबर के होंगे, चालीस नंबर के। फिर अपने बात करें खंड ब के अंदर बात करें तो खंड ब के अंतर्गत आपसे पूछे जाएंगे लघुत्तरात्मक, यानी कि थोड़े से बड़े प्रश्न।
तीन से चार लाइन वाले, तीन से चार लाइन वाले। और ये जो प्रश्न होंगे दस से लेकर के सत्रह तक, और इसके अंतर्गत आपके प्रश्न होंगे आठ, और प्रत्येक प्रश्न आपका तीन नंबर का होगा। तो कुल मिला के आठ तिया चौबीस, यानी कि टोटल जो नंबर होंगे चौबीस नंबर के ये प्रश्न पूछे जाएंगे। और जो आपका अंतिम जो खंड बचता है वो है स, यानी कि सी, जिसमें पूछे जाएंगे दीर्घ उत्तरीय या निबंधात्मक, यानी कि बड़े वाले प्रश्न इसमें पूछे जाएंगे। और अठारह से लेकर के इक्कीस तक इसमें आपके चार प्रश्न पूछे जाएंगे, प्रत्येक प्रश्न चार नंबर का, और कुल जो नंबर होंगे सोलह। तो इस प्रकार से ये आपका पूरे जितने भी छह पेपर है, छह के छह पेपर आपके बंटे रहेंगे। ये आपका पूरा पैटर्न रहेगा। उम्मीद करता हूँ ये सब आपको अच्छे से समझ आया होगा। अब हम आपको पूरा इसका पेपर आगे और दिखा देते हैं ताकि सब डाउट है वो आपके अच्छे से क्लियर हो सके। देखिए जैसे मैं अभी गणित का पेपर लेके आया हूँ, बाकी भी आपको, और एक बात यहाँ से ध्यान रखें, ये पेपर नहीं आएगा, ये एक मॉडल पेपर है, मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, कहीं ये मत सोचें कि आपका यही पेपर आए और इसका रट्टा मार के चले जाओ, नहीं, ये वो पेपर है जिसके माध्यम से मैं आपको समझा रहा हूँ कि किस प्रकार का पेपर आएगा, यानी कि मॉडल पेपर है ये। एग्जाम में आपको इसी प्रकार का पेपर देखने को मिलने वाला है। तो देखिए इस पेपर का पैटर्न, जैसे कि मैंने आपको बताया था, पेपर पूरा आपका अस्सी नंबर का रहेगा। पेपर को हल करने के लिए ढाई घंटे का समय, यानी कि डेढ़ सौ मिनट, और पेपर आपका तीन भाग में बंटा होगा। ये पहला भाग है जिसके अंतर्गत मैंने बताया था कि चालीस परसेंट पूछे जाएंगे, चालीस नंबर के किस प्रकार से पूछे जाएंगे वो देख लीजिए। मैंने पहले आपको बताए थे पंद्रह परसेंट जो इस प्रकार से ए बे सदे वाले, जिसमें चार चार ऑप्शन दिए जाएंगे। तो ये देखिए पहला प्रश्न है, पहले के अंदर ए फर्स्ट सेकंड थर्ड इस प्रकार से पंद्रह प्रश्न है। तो देखिए यहाँ पे पहला प्रश्न है जिसके चार ऑप्शन दे रखे हैं ए बी सी डी, इसी प्रकार सेकंड, इसी प्रकार थर्ड फोर्थ फिफ्थ, पाँच के बाद में देखिए छः सात, और देखिए यहाँ पे सात और आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, तेरह के बाद में बात करें चौदह पंद्रह। तो देखिए यहाँ पे पहले जो प्रश्न है, पहले प्रश्न के अंतर्गत पंद्रह प्रश्न, उसके पहले के अंदर पंद्रह प्रश्न है और सारे के सारे ए बे शब्द वाले, यानी चार चार ऑप्शन दे रखे हैं, चारों में से आपको सही बताना है कौन सा उत्तर सही है। तो इस प्रकार से ये पंद्रह पूछे जाएंगे, यानी कि जो आपका खंड है वो सबसे इंपॉर्टेंट है क्योंकि एक एक नंबर के चालीस प्रश्न पूछे जाएंगे। ये हो गया पहला प्रश्न। फिर अपनी बात करें सेकंड प्रश्न। सेकंड प्रश्न में मैंने आपको बताया था कि आपको रिक्त स्थानों की पूर्ति वाले प्रश्न देखने को मिलेंगे। तो ये देखिए रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए और यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ प्रश्न, यानी कि आठ प्रश्न आठ नंबर के लिए। और ये देखिए इधर दे रखा है, इनमें से आपको सही भरना है कि कौन सा सही है। तो रिक्त स्थानों की पूर्ति यानी कि आठ नंबर के लिए आठ प्रश्न इस प्रकार से आपको देखने को मिलेंगे। फिर अपने बात करें प्रश्न नंबर तीन की। प्रश्न नंबर तीन में मैंने आपको बताया था कि सत्य और असत्य यानी ट्रू और फॉल्स। ट्रू बोले तो सही कौन सा है और फॉल्स बोले तो गलत कौन सा है। तो इसमें सत्य और असत्य आपको बताना है। तो देखिए ये तीसरा प्रश्न है और तीसरे प्रश्न के अंतर्गत कितने पूछे गए, एक दो तीन चार पाँच छः और सात।
यानी एक एक नंबर का सात प्रश्न सात नंबर के लिए। तो ये तीसरे प्रश्न के अंदर सत्य और असत्य वाले इस प्रकार से आपको प्रश्न पूछे जाएंगे। फिर अपने बात करें चौथे प्रश्न की। चौथे प्रश्न में मैंने आपको बताया था कि आपको मिलेंगे मिलान करने वाले प्रश्न, वो पूछेगा सही और गलत को मिलाएं। तो देखिए एक तरफ खंड ए ब दोनों दे रखे हैं, आपसे पूछेगा किसका उत्तर सही है, आपको मिलाना है। जैसे इस मैं एक ये एक मैं वैसे ही आपको समझा रहा हूँ, ऐसे ही आपको बता दिया, इससे इसको इससे मिला दो, इसके इस, ये सही उत्तर नहीं मिला रहा हूँ मैं आपको, वैसे समझाने समझाने की दृष्टि से बता रहा हूँ कि आपको इस प्रकार से मिला के और ये मिलाने वाले प्रश्न हल करने होंगे। तो उम्मीद करता हूँ ये भी आपको अच्छे से क्लियर होगा। एक से लेकर के चार और इसके अंतर्गत पाँच प्रश्न, यानी कि कुल मिला के यहाँ पे आपके चालीस प्रश्न और पाँच प्रश्न अति लघुरात्मक यानी कि वन वन एक एक नंबर वाले प्रश्न। देखिए आगे दे रखे हैं ये पाँच से लेकर के नौ, ये भी आपका एक नंबर का प्रश्न, यहाँ पे देखिए एक नंबर लिखा हुआ है, इधर भी एक नंबर, छठा भी एक नंबर के लिए। तो इस प्रकार से आपके छठा और फिर अपने बात करें सातवां एक नंबर के लिए, आठवां एक नंबर के लिए और ये नौवां क्वेश्चन देखिए एक नंबर के लिए। तो इस प्रकार से ये खंड ए आपका पूरा हो गया। इसके अंतर्गत चालीस प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे चालीस नंबर के लिए, और कुछ अबे वाले, कुछ मिलाने वाले, कुछ रिक्त स्थानों की पूर्ति वाले, तो कुछ वन यानी कि एक लाइन प्रश्न एक लाइन में उत्तर देने वाले यानी कि छोटे छोटे प्रश्न पूछे जाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ ये सब आपको अच्छे से क्लियर हुआ होगा। फिर देखिए आपका खंड ब, खंड ब के अंतर्गत आपको लघुत्तरात्मक प्रश्न तीन तीन नंबर वाले पूछे जाएंगे। तो देखिए आपके सामने है, देख सकते हो ग्यारह, बारह और इसी प्रकार तेरह, चौदह और पंद्रह, सोलह, सत्रह, उसके बाद में यानी कि सोलह, सत्रह तक, सत्रह तक आपके होंगे लघुत्तरात्मक यानी कि तीन से चार लाइन वाले यानी कि छोटे छोटे प्रश्न ठीक ठीक होंगे, ज़्यादा बड़े नहीं होंगे। और जो खंड सी होगा आपका लास्ट खंड, उसके अंदर बड़े बड़े प्रश्न चार प्रश्न अठारह, उन्नीस, बीस और इक्कीस, इसमें बड़े बड़े प्रश्न चार चार नंबर के यानी कि चार इंटू चार सोलह नंबर के ये प्रश्न पूछे जाएंगे। तो ये आपका पूरा एग्जाम का पैटर्न रहेगा। उम्मीद करता हूँ सब आपको अच्छे से क्लियर हुआ होगा। आपका पेपर है वो आपका सत्तर परसेंट सिलेबस में से पूछा जाएगा, क्योंकि तीस प्रतिशत सिलेबस इसमें कम कर दिया गया है। तो सिलेबस के कौन कौन से बिंदु से पेपर आएगा, कौन कौन से टॉपिक पूछे जाएंगे, क्या उस पर भी आपको एक वीडियो अलग से चाहिए तो आप कमेंट करके अधिक से अधिक कमेंट करके हमें बता दें, ताकि हम उस पर भी एक वीडियो आपके लिए कर दें। यदि आपको चाहिए कि कौन कौन से सिलेबस के लिए कौन कौन से टॉपिक रहेंगे तो सब उसके लिए हम वीडियो कर देंगे, लेकिन आपको उसके लिए कमेंट करना पड़ेगा। ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कर दें ताकि मुझे पता चल सके, फिर उसकी आपकी रिक्वायर के अकॉर्डिंग हम आपके लिए एक वीडियो और कर सकें। इसके अलावा जैसे ये गणित का मॉडल पेपर था, हिंदी का, विज्ञान का, और सामाजिक विज्ञान के लिए, अंग्रेजी का, सबके लिए यदि आपको इसी प्रकार के मॉडल पेपर चाहिए तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम ग्रुप chiniya classes ये मिल जाएगा। वहाँ से आप जाकर के लिंक पे क्लिक करें, आप टेलीग्राम पे पहुँच जाओगे, वहाँ पे आपको सब मॉडल पेपर मिल जाएंगे। या फिर आप टेलीग्राम पर जाइए, अगर टेलीग्राम आप जानते हो तो टेलीग्राम पर जाइए, वहाँ पे जाके सर्च वाले ऑप्शन में सर्च कीजिए chiniya classes, C H I N I Y A C L A double S E S, search कीजिए, ग्रुप को ज्वाइन कर लें। ज्वाइन करने के बाद आपको सारे के सारे मॉडल पेपर वहाँ पे मिल जाएंगे ताकि आपको सब चीज़ें और अच्छे से क्लियर हो सके। तो वीडियो अगर वास्तव में आपको बहुत उपयोगी लगी है तो लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल पे सब्सक्राइब कर लें। इसके अलावा वे विद्यार्थी जिनको लगता है कि उनकी गणित कमज़ोर है और आपको इसी प्रकार के और पेपर चाहिए और प्रश्न चाहिए और सॉल्यूशन भी चाहिए तो हम आपके लिए क्लास शुरू कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए भी आपको अधिक से अधिक कमेंट करके बताना पड़ेगा कि आपको क्लास की ज़रूरत है, तो हम आपके लिए क्लास भी शुरू कर देंगे। बोर्ड पे आपको क्वेश्चन को अच्छे से क्लियर करेंगे, बिल्कुल exam pattern पर आधारित। तो इसके लिए आप कमेंट करें अधिक से अधिक ताकि हमें पता चल सके। नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक धन्यवाद।